बिरला सार्वजनिक अस्पताल के लिए विकास पुरुष बने डॉक्टर मधुसूदन मालानी। बिरला परिवार की विरासत को कायम रखते हुए विकसित किया अत्याधुनिक अस्पताल। शिक्षा नगरी पिलानी में बिरला सार्वजनिक अस्पताल की शुरुआत बिरला परिवार द्वारा उन्नीस सौ उनचास में हुई थी। इसके बाद से यह अस्पताल पिलानी ही नहीं बल्कि rajasthan में अपनी पहचान रखता है। बिरला परिवार की इसी विरासत को आगे बढ़ाने का काम किया कोरोना के समय यहां पर आए डॉक्टर मधुसूदन मालानी ने। सही मायने में डॉक्टर मधुसूदन मालानी ने ही बिरला परिवार की इस विरासत को कायम रखते हुए अस्पताल को अत्याधुनिक अस्पताल का स्वरूप देकर इसे किसी मेट्रो सिटी के बड़े अस्पताल की श्रेणी में लाकर खड़ा कर दिया है। कोरोना काल के समय जब हर तरफ ऑक्सीजन की कमी थी, तब युवा डॉक्टर मधुसूदन मालानी ने प्रयास करके बिरला सार्वजनिक अस्पताल में ऑक्सीजन प्लांट लगवाया, जिससे हजारों मरीजों को फायदा मिला। इसके साथ ही अस्पताल में oxygen concentrator, blood bank upgrade, ventilator, hormone testing lab, नई एक्सरे मशीन, पिलानी और उसके आसपास में आंखों के मरीजों की सुविधा के लिए अस्पताल में आई डिपार्टमेंट की स्थापना करवाई। आज के समय को देखते हुए मॉड्यूलर ऑपरेशन थिएटर का निर्माण भी बिरला सार्वजनिक अस्पताल में करवाया गया। डॉक्टर मधुसूदन मालानी ने जानकारी देते हुए बताया कि उनके बड़े पिताजी यशवर्धन बिरला जी का मार्गदर्शन और आशीर्वाद उन्हें लगातार मिलता रहा और उन्हीं के मार्गदर्शन में उन्होंने बिरला सार्वजनिक अस्पताल में मरीजों की सुविधा के लिए 30 विशेषज्ञ चिकित्सकों की सेवाओं को भी शुरू करवाया, जिससे इस क्षेत्र के हजारों मरीजों को विशेषज्ञ चिकित्सकों की सुविधा का लाभ मिला। अस्पताल परिसर के अंदर मरीज और उनके परिजनों की सुविधा के लिए OPD, IPD, ICU, general ward, महिला वार्ड को पूर्णतया वातानुकूलित किया, जिससे गर्मी के मौसम में मरीज व उनके साथ आए परिजनों को किसी तरह की कोई परेशानी का सामना नहीं करना पड़े। इसके अलावा इमरजेंसी में 8 अतिरिक्त बेड भी लगवाए गए, जिससे किसी भी आपातकालीन स्थिति में मरीज को परेशान नहीं होना पड़े। यही नहीं, मरीज और उनके परिजनों की सुविधा के लिए अस्पताल में कई नए निर्माण भी करवाए गए, जिनमें नए बाथरूम और शौचालय का निर्माण शामिल रहा। अस्पताल में चिकित्सकीय सुविधाओं में बढ़ोतरी होने से ओपीडी में भी लगातार बढ़ोतरी हुई। इसके बाद अस्पताल परिसर में ही एक नई ओपीडी विंग का निर्माण करवाकर सभी चिकित्सकों की एक साथ ओपीडी को शुरू करवाया गया, जिससे आने वाले मरीज एक ही स्थान पर बैठकर चिकित्सकीय परामर्श ले सके। यही नहीं, मरीज की सुविधा के लिए ओपीडी के बाहर उनके बैठने की सुंदर व्यवस्था भी की गई। बिरला सार्वजनिक अस्पताल में लगातार बढ़ रहे रोगियों की संख्या को देखते हुए अस्पताल में नया रजिस्ट्रेशन काउंटर बनाया गया और हर काम को हाईटेक तरीके से करते हुए ओपीडी में स्वचालित गेट भी लगाया गया, जिससे मरीजों को काफी सुविधा हुई।
बिरला सार्वजनिक अस्पताल परिसर में भर्ती मरीजों एवं उनके परिजनों की सुरक्षा व संक्रमण से बचाव के लिए अस्पताल में स्वचालित गेट लगाया गया और टोकन सिस्टम को शुरू किया गया, जिससे अस्पताल में भर्ती मरीजों को सुरक्षा मिली, साथ ही संक्रमण से भी बचाव हुआ। डॉक्टर मधुसूदन मालानी की दूरदृष्टि एवं मरीज को और सुविधा देने के उद्देश्य से अस्पताल परिसर में नई सीटी स्कैन मशीन और सोनोग्राफी मशीन भी लगवाई गई। इसके साथ ही मरीजों की सुविधा के लिए डॉक्टर मालानी के प्रयास से नई एमआरआई मशीन को भी जल्द शुरू करवाया जा रहा है, जिसके लिए निर्माण कार्य लगातार जारी है। इसके अलावा बिरला सार्वजनिक अस्पताल में मरीज और उनके परिजनों की सुविधा के लिए हेल्प डेस्क की भी स्थापना की गई। साथ ही बेजुबान जानवरों के लिए बिरला वेटनरी अस्पताल भी शुरू करवाया गया। डॉक्टर मधुसूदन मालानी ने जानकारी देते हुए बताया कि बड़े पिताजी यशवर्धन बिरला के लगातार मिल रहे मार्गदर्शन के चलते ही बिरला सार्वजनिक अस्पताल में पर्यावरण संरक्षण को लेकर बहुत कार्य हुआ और अस्पताल में ग्रीन एनर्जी पर काम करते हुए सोलर और रेन वाटर हार्वेस्टिंग को लेकर भी निर्माण करवाए गए। कोरोना काल के बाद से यह डॉक्टर मधुसूदन मालानी की दूरदर्शिता का ही परिणाम था कि जिला प्रशासन ने डॉक्टर मालानी की सेवाओं और सूझबूझ को देखते हुए उन्हें पूरे झुंझुनू जिले का निक्षय मित्र बनाया और उन्होंने निक्षय मित्र बनने के बाद पूरे झुंझुनू जिले के टीबी मरीजों के पोषण की जिम्मेदारी उठाते हुए हजारों मरीजों को निःशुल्क भोजन सामग्री उपलब्ध करवाई। इसके बाद राज्य सरकार ने उनके द्वारा किए गए उत्कृष्ट सेवा कार्यों को देखते हुए उन्हें सम्मानित किया। कोरोना काल के बाद से बिरला सार्वजनिक अस्पताल पिलानी की ओर से डॉक्टर मधुसूदन मालानी के नेतृत्व में बिरला परिवार की ऐतिहासिक विरासत को आगे बढ़ाते हुए फ्री रसोई की सेवा को शुरू किया गया, जिसमें प्रतिदिन जरूरतमंद लोगों को निःशुल्क भोजन उपलब्ध करवाया जा रहा है। इसके अलावा बिरला सार्वजनिक अस्पताल की ओर से जिले भर में हजारों फ्री मेडिकल कैंप और फ्री आई कैंप लगाकर लाखों की संख्या में मरीजों का निःशुल्क इलाज किया गया। डॉक्टर मधुसूदन मालानी ने जानकारी देते हुए बताया कि बिरला परिवार की इस ऐतिहासिक विरासत को और आगे बढ़ाते हुए उनके आगे की भविष्य की योजनाओं में बिरला सार्वजनिक अस्पताल में ऑर्गन ट्रांसप्लांट के साथ कैथोलिक रोबोटिक सर्जरी और एयर एम्बुलेंस की सुविधा भी शुरू करना है। इसके साथ ही पिलानी में मेडिकल कॉलेज और पैरामेडिकल कोर्सेज शुरू करना भी उनके भविष्य की योजनाओं में शामिल है।